Rajiv Schooling में आप सबका स्वागत है। आज हम सब एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे एक नए क्वेश्चन के साथ। और देखिए इसमें हमारा x का वैल्यू निकालना है। क्या निकालना है? X का व्हाट वैल्यू होगा, इसका x का वैल्यू याद करना है। Find the value, find the value f x equal what, मतलब कि x की वैल्यू हमारे यहाँ पे क्या है। एक क्वेश्चन दिया हुआ है और x minus b minus c upon में a माइनस है बीच में, x minus c minus a upon में b है, plus x minus a x minus a b upon में c है, इक्वल थ्री दिया है। जहाँ से हमें x का प्रॉपर वैल्यू याद करना है कि x का वैल्यू क्या होगा। यहाँ से मैं इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा, बिल्कुल आसानी से सॉल्व हो जाएगी, बहुत इजीली क्वेश्चन है, छोटे से दो तीन लाइन में दो तीन मिनटों में सॉल्व हो जाएगी। और सॉल्व करने के साथ साथ मैं एक क्वेश्चन और आपको दूंगा, सेम सेम टाइप से बनेगी, सेम सॉल्यूशन होगा, उसमें भी x का वैल्यू फाइंड करना होगा, फाइंड करना होगा x का वैल्यू कितना होगा। अगर यदि आप इस क्वेश्चन को आसानी से समझ जाते हैं तो दूसरे क्वेश्चन को आप हल कर लेंगे। चलिए मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करके आपको दिखाते हैं कि किस तरह से ऐसे क्वेश्चन अगर दिए हों तो उसका सॉल्यूशन करते हैं, कैसे उसको सॉल्व करते हैं, हल निकालते हैं उसका। बहुत इजीली है, आप आसानी से समझ सकते हैं इसमें, बस आप ध्यान दें कैसे निकालना है। देखिए x minus b minus c अपन में a, माइनस की जगह माइनस है, x minus c minus a अपन में b है। ये सारे part one part two part three part दिया है और एक इक्वल के बाद में एक पार्ट दिया हुआ है। इन सबको हम इक्वल से पहले ला लेते हैं, थ्री वाले को भी। चलिए अब इनको पहले लाने के लिए करते हैं क्या, जे जैसा है वैसा लिख देते हैं, x minus b minus c अपन में a, माइनस की जगह पे माइनस लिखेंगे, ये सारे ऊपर वाला उतार देते हैं, x minus c minus a अपन में b, प्लस की जगह पे प्लस लिखते हैं, ये ऊपर वाले सब कुछ सेम कॉपी कर देते हैं, x minus a minus b plus c। और एक चीज़ और कहते हैं कि थ्री जो है इक्वल के राइट साइड में है, हम इक्वल के पहले ला लेते हैं तो प्लस है तो माइनस थ्री हो जाएगा, और इक्वल की जगह पर इक्वल, और यहाँ पर हम जीरो लगा लेते हैं। मैथ प्रॉब्लम सॉल्व करने से पहले एक चीज़, एक पॉलिसी होती है, एक नियम है इसका कि आप एक लाइन लिखिए, फिर पिछले वाले से मैच करा लीजिए कि आपने क्या उसको चेंजेबल किया। तो देखिए x minus a b c same, a b same है, प्लस की जगह प्लस है, सेम है, चेंज इस लाइन में यही हुआ है कि थ्री राइट साइड था, इसको हम लेफ्ट साइड ला दिए हैं। अब ये देखिए थ्री माइनस थ्री है, इसको लिख सकते हैं माइनस वन Minus one minus one equal minus three easily लिख सकते हैं। तीन पार्ट हमारा दिया हुआ है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड पार्ट है, थ्री है, थ्री को हम थर्ड पार्ट में तोड़ देते हैं, यहाँ पे एक दो तीन पार्ट में कर देते हैं, तीनों के साथ अलग अलग हम लिख देते हैं। चलिए उसको भी करके देखते हैं, चेंजेबल थोड़ा सा और चेंज करते हैं, इसमें क्या क्या चेंज हो सकता है। देखिए x minus b minus c upon में ए जैसा है वैसा हमने उतार दी, कॉपी कर दी, माइनस की जगह पे माइनस लिख दिए, माइनस वन, इसको एक साइड लिख दिए, माइनस है ए माइनस ऐसे लिख दिए। फिर हम क्या करते हैं कि इसको भी उतार देते हैं, x minus c minus a upon में बी माइनस वन प्लस की जगह प्लस लिख दिए, फिर इसको लिख देते हैं x minus a minus b plus c minus one, इसको भी लिख दिए हमने। ये तीन चीज था, थ्री लिखा हुआ था, थ्री को हमने तीन पार्ट में कर दी, माइनस वन माइनस वन, और तीनों बार हमने तीनों के साथ अलग अलग जोड़ दिए कि इनके साथ माइनस वन कर दिए, कि इनके साथ माइनस वन, एक इनके साथ माइनस वन की इक्वल की जगह इक्वल कर दिया और जीरो की जगह जीरो कर दिया। थोड़ा सा बीट फिर में देखिए, ये चीज़ हमारा यहाँ पर है, ये चीज़ भी यहाँ पर, ये चीज़ यहाँ पर है, माइनस वन यहाँ पर लिख दिए, माइनस वन माइनस वन तीन बार लिख दिए तो माइनस तीन हो गया। इसको हमने कॉपी करके उतार दी, इसको भी उतार दी, इसको भी उतार दी। अब इसमें एक चेंज और कर सकते हैं, देखिए कैलकुलेशन एक देखते हैं, x minus b minus c upon में ए है माइनस वन, इसको हम एलसीएम लेंगे, एलसीएम में हमारा ए हो जाएगा, ए ऊपर वाला उतर जाता है, x minus b minus c, a का माइनस वन में मल्टीपल करेंगे माइनस ए होगा। वन में अगर फाइव का मल्टीपल करते हैं तो फाइव होता है, वन में अगर हम ए का मल्टीपल करते हैं तो ए होता है, तो वन में ए का हुआ ए हो गया। अब इसी चीज़ को हम सेम यहाँ पर पुट कर देते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं इसके जगह पे, तो यहाँ पर लिखते हैं क्या हो जाएगा, x minus b minus c minus a upon में ए लिख दिए, माइनस की जगह हम माइनस लिख दिए। इसी तरह जिस तरह इसको हमने सॉल्व करके यहाँ पे सॉल्व किया इतना ही आ गया, उसी तरह दूसरे वाले पार्ट को भी हम सॉल्व करते हैं, क्योंकि दो पार्ट है, दो को हम सॉल्व करेंगे, एक डायरेक्ट आपको बताना होगा, उसके अकॉर्डिंग हम लिख देंगे x minus c minus a upon में बी माइनस वन। समझ में आ रहा है? ओके ठीक है। अब देखिए इस चीज़ को हम एलसीएम लेंगे, इक्वल में बी आ जाएगा अपन में, ऊपर वाला सेम उतर जाता है, x minus c minus a, और बी में वन का मल्टीपल होगा तो क्या होगा, बी, तो लिख देंगे माइनस बी। इसी चीज को हम ऊपर में लिख देते हैं, x minus c minus a minus b, x minus c minus a minus b अपन में बी लिख दिए। जिस तरह इसका हमने कैलकुलेशन करके यहाँ लिख दिया, इसका सॉल्व करके यहाँ लिख दिया, उसी तरह इसका सॉल्व करते हैं। चलिए इसका सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, देखिए इसको सॉल्व करने पे पहले क्या होगा, प्लस की जगह पे प्लस, इन सबको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, तो x minus a minus b, LCM c था, c में माइनस वन का होगा c हो जाएगा, इक्वल में इक्वल जीरो की जगह पर जीरो, कोई भी चेंजेबल हमारा क्या हुआ, नहीं हुआ है। चेंजेबल क्या हुआ, इतना ही हुआ। अब एक चीज़ ये देखिए, x x x तीनों में है, minus a minus a minus a तीनों में है, minus b minus b minus b इसमें भी है, minus c minus c minus c से में है। यानी कह सकते हैं ऊपर में फर्स्ट पार्ट में भी सेम ही चीज़ है, सेकेंड जो जो है इसमें भी वही चीज़ है, थर्ड जो है इसमें भी वही चीज़ है। तो मैथ ये कहता है कि अगर कहीं पर भी पार्ट में दिया हो, प्लस माइनस के साथ में दिया हो और सेम चीज़ दिया हो, तो सेम चीज़ की जगह हम एक चीज़ लिख देते हैं। क्या कर देते हैं, सेम की जगह एक लिख देते हैं, और हम लिख दिए, और यहाँ पर लिख दिए x minus a minus b minus c. Difference इतना किया, माइनस ए को पहले लिख दिए, बी सी ऐसे लिख दिए, यहाँ पे भी ए माइनस बी सी था, यहाँ पे भी लिख दिया। इसको हमने कॉमन कर दिया, कॉमन करने के बाद हमारा यहाँ पर ऊपर से पूरा निकल गया, तो नीचे तो बच गया ना भाई, नीचे से तो कुछ निकला नहीं है। अपन में ए माइनस वन की जगह माइनस, ऊपर से तो माइनस ए बी सी निकल गया, तो वन अपन में बी लिख देंगे, प्लस के जगह पे प्लस लिख दिए, ऊपर से x minus a minus b minus c निकल गया है बाहर, तो हमारा बच जाएगा वन, इसके पास भी सी हो गया इक्वल जीरो। आराम से कोई समझ में आ रही है? बिल्कुल ठीक है। अब देखिए अगर हमारा लिखा है फाइव में जीरो का मल्टीपल करेंगे तो क्या होगा, जीरो का तो जीरो, जीरो में किसी भी नंबर से मल्टीपल करते हैं तो वो हमारा जीरो ही होता है। अगर जीरो में हम डिवाइड करते हैं फाइव से, तब क्या होगा, तब हमारा इनफाइनाइट हो जाता है। उसी प्रकार एक चीज़ और देखिए, अगर हमारा लिखा है वन बाई फाइव into x equal zero, तो x इक्वल क्या हो जाएगा, zero into five by one, right. तो x का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि x में इसका मल्टीपल हो रही है और x जीरो में उसका मल्टीपल हो रही है, तो जीरो में अगर हम किसी भी चीज़ का मल्टीपल करते हैं तो उसका आंसर भी हमारा जीरो प्राप्त होता है, तो इसलिए हमारा जीरो हो गया। सेम कंडीशन है, बताने का रूल ये था कि हम वही काम इन लोगों के साथ करना चाहते हैं जो अलग-अलग दिख रहे हैं। आ जाइए आप लोग भी। तो x minus a minus b minus c, a वाली जो लाइन लिखा था इसको मैं इरेज कर दे रहा हूँ ताकि क्लियर दिखेगा ये आपको। इक्वल जीरो इंटू क्या हो जाएगा, यहाँ से जीरो लिख देना डायरेक्ट। जीरो में किसी चीज़ का मल्टीपल होता है जीरो हो जाएगा, तो हम इसकी जगह पर जीरो ही लिख देते हैं डायरेक्ट, क्योंकि यहाँ मल्टीपल में था ये चीज़, ऐसे था तो मल्टीपल में इस पार्ट को भेज दिए तो जीरो हो गया, इतना हमारा बच गया। तो x minus a minus b minus c equal zero हो गया, तो x इक्वल क्या हो जाएगा, a plus b plus c। तो हमारा x का वैल्यू फाइंड करना था ना इसमें, तो x का वैल्यू हमारा क्या हो जाएगा, a plus b plus c हो गया। आप इसमें कहीं कुछ पूछना है किसी को आप लोगों को? ठीक, ओके। मैं अब आपको दूसरा क्वेश्चन पुट करके बताता हूँ, दिखते, लिखते हैं, आप उसको सॉल्व करें पहले। देखिए सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है, x minus a b upon में a प्लस बी, प्लस के जगह प्लस लिख दिया, x minus b c upon में b plus c, x minus c a upon में c प्लस ए, इक्वल में x plus b plus c है, जहाँ से हमें x का वैल्यू फाइंड करना है कि x का वैल्यू क्या होगा, क्या होगा x इक्वल हमें इसका मान ज्ञात करना है। आप एक बार इसको ट्राई करें, चलिए देखते हैं। देखिए मैथ में करने से पहले क्या होता है कि सेम चीज़ को पहले लिखा जाता है, मैथ में लिखने हाँ तो सेम ही जाता है, प्लस उसके अगला वाला जो स्टेप होता है ना उसमें कुछ चेंजेबल होता है कि किस तरह से लिख सकते हैं इसी को, उसी चीज़ को हम कैसे लिख सकते हैं, किन किन तरीकाओं से लिखा जा सकता है, उसी को कहते हैं ना। अब देखिए इसी को हम सेम उतार देते हैं, x minus a b upon में a plus b plus x minus b c upon में b plus c plus x minus c a upon में c प्लस ए, और ये सबको राइट साइड में जो है ना उनको हम पहले ला देते हैं, तो लिख देंगे माइनस ए Minus A minus B minus C equal zero. क्या चेंज हुआ इस लाइन में, क्या चेंज हुआ? अब देखिए कहाँ पर चेंज हुआ, ए उतर गया, ए वाला भी सेम उतर गया, ए वाला भी सेम हो गया। चेंज यही हुआ, ए बी सी जो था इक्वल से बाद में था, इक्वल के हम पहले ला दिए, थोड़ा सा डिफरेंस किया गया। अगर इसमें भी और थोड़ा डिफरेंस करना होगा तो क्या क्या कर सकते हैं। देखिए ए बी है, इसके साथ तीन पार्ट है, एक दो तीन है, यहाँ पे एक दो तीन है, सबके साथ एक एक को लगा देते हैं। ए बी है इसमें तो जो नहीं है उसको जोड़ देते हैं, सी वाले को इसके साथ जोड़ देते हैं, बी सी बी सी है तो इसके साथ हम ए वाले को जोड़ देंगे, सी और ए है तो इसके साथ बी वाले को ऐड कर के देखते हैं। चलो सॉल्व करके देखते हैं। X minus A B upon में A plus B minus C हो गया, ये इतना इनके यहाँ हो गया पार्ट, प्लस वाले की जगह प्लस वाले लिख दिए, इसको उतार देते हैं, x minus B C upon में b plus c, B C है तो कौन नहीं है, ए नहीं है ना, तो माइनस ए वाले को लाते हैं, ए वाले आ जा। अब इनको हम ऐसे ब्रैकेट दे दिए, प्लस की जगह पर प्लस लिख दिए। ब्रैकेट हम आपको सुविधा के लिए दे रहे हैं ताकि आसानी से आप समझ पाएँ कि कोई भी चेंजेबल नहीं हुआ है। X minus C A अपन में सी प्लस ए, इसमें सी ए है तो क्या नहीं है बी, तो माइनस बी हम इनके साथ कर देते हैं। ओके जी, देखिए लिखने का तरीका बदला हर लाइन की जगह, x minus A B अपन में ए प्लस बी इतना हो गया, सी यहाँ से मैंने ले लिया, x minus B C अपन में बी प्लस सी ए हमने लिख दिया, ए नहीं था इसमें ए, ए इसको लिख दिया, C minus x minus C A अपन में सी प्लस ए इसको लिख दिया, इसके साथ मैंने बी वाले को लगा दिया, एक दो तीन था, तीन पार्ट दिया था इधर, तीनों के साथ अलग अलग लिख दिया मैंने। अब क्या करते हैं, एक कैलकुलेशन करके हमें देखते हैं, x minus A B अपन में A plus B minus C, A वाला हमने लिख दी यहाँ पे, इसको अगर सॉल्व करेंगे तो क्या लिखा जा सकता है, इक्वल, जैसे पहला था ना सेम उसी तरह तो है, इसमें कोई डिफरेंस ही नहीं है, x माइनस ए बी, अरे नहीं जी एलसीएम ले आना होता है ना, एलसीएम तो सेम ही होगा, ए प्लस बी लिख दिया, ऊपर वाले में कोई चेंज नहीं होता है, ऊपर वाला सेम लिख दिया, माइनस सी है, जो एलसीएम रहता है उसी में हमारा मल्टीपल होता है, किसका, ए प्लस बी का।
अब equal x minus A B minus C का ए में होगा, minus A C minus C का बी में होगा, माइनस बी सी अपन में A plus A plus B लिख दिया, इतना आएगा। इसको अगर हम सॉल्व करें तो इतना आएगा। ए वाला हमारा दिया हुआ है, ए वाला एक लाइन हम इसको लिखना नहीं चाहते हैं क्योंकि डायरेक्ट लिखना चाहते हैं आसानी से, क्योंकि या भी कैलकुलेशन अगर करने लगेंगे ना तो एक एक लाइन छोटा करते चले जाएंगे आसानी से। तो ए वाले जगह पे हम इसको लिख दें, ओके जी, लिख दिया मैंने x minus A B minus A C minus B C अपन में ए प्लस बी लिख दिया गया। चलिए आप लोगों ने बताया, हमने लिख दी। सेम यही कैलकुलेशन हम दूसरे पार्ट के लिए करते हैं। दूसरा पार्ट ये दिया है, इसका करते हैं x minus B C अपन में बी प्लस सी लिख दिया, माइनस ए है, एक लाइन बी प्लस सी हमारा एलसीएम हो गया, ऊपर वाला सेम लिखा जाता है जैसे पहले वालों में हम लोगों ने लिखा, बी सी हो गया, माइनस ए हो जाएगा बी प्लस सी, एलसीएम वाले तो उसे उतर जाता है, X minus B C minus A का बी में होगा, minus A B minus B C, क्या होगा x minus B C, x minus B C लिख दिया, माइनस ए के साथ बी प्लस सी था तो बी प्लस सी लिख दिया, तो यहाँ पे हो गया क्या, ए का बी में होगा ए बी, ए का सी में होगा माइनस बी सी हो गया, नहीं बी सी होगा, ए का बी में होगा ए बी, ए का सी में होगा ए सी, ये हमारा ए सी हो गया। इसी चीज को हम यहाँ लिख दें, ओके जी, अब हम लिख देते हैं प्लस वाले की जगह प्लस वाले लिख दिया, x minus B C minus A B minus A C अपन में बी प्लस सी। अब दो चीज का तो हमने कैलकुलेशन कर दी, अब एक को हमारी इरादा है कि मैं ऐसे ही लिख दूं क्योंकि ये आप लोगों ने जान चुके हैं, तो लिख देते हैं x माइनस सी, ये नहीं लिख देते, ए सी लिख देते ना, सी लिख दें, ए सी लिख देते हैं, A C C plus A और सी का भी होगा तो minus B C minus A B equal zero की जगह जीरो। अब देखिए एक्स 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 सेम है, माइनस ए बी यहाँ भी है, माइनस ए बी यहाँ भी है, माइनस ए बी यहाँ भी है, minus A C minus A C minus A C minus B C minus B C minus B C सब में है। मतलब कि ऊपर वाला अगर पार्ट देखा जाए तो सबका क्या है, सेम है। तो जब सेम चीज होता है तो क्या करते हैं, कॉमन कर लेते हैं, कॉमन कर दिया, X minus A B minus A C minus B C, इसको हमने कॉमन कर दी, थोड़ा सा नीचे लिख देते ना, X minus B C minus B C. यहाँ से अगर बाहर निकालें तो ए प्लस वन बचेगा ऊपर, ए प्लस बी, यहाँ से अगर हट जाएगा प्लस की जगह प्लस, क्या बचेगा वन अपन में बी प्लस सी, प्लस यहाँ से ऊपर वाला चला जाएगा इधर तो वन बटा में C plus A equal zero. फिर वही चीज़ फाइव इंटू जीरो होगा तो जीरो होगा, जीरो में किसी भी संख्या का मल्टीपल करते हैं तो जीरो हो जाती है। इन सब का हम इस साइड भेज देते हैं तो जीरो हो जाएगा, x minus A B minus A C minus B C equal zero लिख दिया। x बराबर A B plus A C plus B C, ये हमारा x का वैल्यू था। सेम है कि नहीं, थोड़ा सा भी चेंज बस डिजिट का है, अदरवाइज पॉलिसी जो नियम भी है इसके जो रूल्स लगे हैं वो भी एकदम इक्वल सेम है। उम्मीद करते हैं कि इस टाइप का आप जितने भी क्वेश्चन आएंगे आप उसको आसानी से हल कर सकते हैं। यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर रोज़ एक नई वीडियो प्राप्त हो। Rajiv Schooling में जुड़ने के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।